नमस्कार, प्रस्तुत है जैक द्वारा आयोजित वर्ग आठ की SA-1 की मैथ्स का हल प्रश्न पत्र और इसका ये पार्ट वन वीडियो है। इसमें मैं पहले दस प्रश्नों को हल करने जा रहा हूँ। SA-1 2024 जो अभी अभी संपन्न हुई है, इसमें मैथ्स के अंतर्गत चालीस प्रश्न थे, तो उसके पहले दस प्रश्नों को मैं हल कर रहा हूं। प्रश्न संख्या एक है, परिमेय संख्याओं एक बटा तीन, एक बटा दो, एक बटा पांच का आरोही क्रम होगा। तो इसमें हमें देखना है कि आरोही क्रम का अर्थ होता है सबसे छोटा सबसे पहले, उससे बड़ा उसके बाद, उससे बड़ा उसके बाद, इस तरह से। तो हमें पता करना है कि एक बटा तीन, एक बटा दो, एक बटा पांच में आ, सबसे छोटा कौन है, उससे बड़ा कौन है, उससे बड़ा कौन है। यहां आप गौर करें कि सभी का अंश समान है, यानी एक है। तो नियम यह है कि अगर सभी का अंश समान हो, सभी परिमेय संख्याओं का जो दी गई दी गई परिमेय संख्याओं का अगर अंश समान हो तो जिसका हर बड़ा होगा वो छोटा होगा। तो इस तरह से देख रहे हैं तो सबसे छोटा हमारा ये एक बटा पांच होगा, इसके बाद एक बटा तीन होगा और उसके उससे जो बड़ा होगा वो एक बटा दो होगा। तो आरोही क्रम इस तरह से होगा, एक बटा पांच, एक बटा तीन, एक बटा दो, यानी इसका इसका जो मान है वो बढ़ता जा रहा है, आरोही यानी बढ़ रहा है। तो हमारा आंसर जो होगा ये ऑप्शन नंबर डी होगा। उसके बाद प्रश्न संख्या दो है, एक बटा दो का गुणात्मक प्रतिलोम। तो पहले हम ये समझना होगा कि गुणात्मक प्रतिलोम किसे कहते हैं। किसी संख्या का गुणात्मक प्रतिलोम वह संख्या होती है जिससे उस संख्या को गुणा करने पर एक आता हो। गुणात्मक तत्समक एक होता है। परिमेय संख्याओं के आ, की बात करें, संदर्भ में बात करें तो गुणात्मक तत्समक एक होता है। तो हम एक ए बटा बी को किस संख्या से गुना करें कि वो आ, जो हमारा रिजल्ट या उत्तर आए एक आए। देखिए ए बटा बी गुना, यहाँ किस संख्या से गुना करें कि ये एक आ जाए। निश्चित रूप से हम किस संख्या से गुना करेंगे, बी बटा ए से। तो ये हमारा ऑप्शन बी सही है। अब है प्रश्न संख्या तीन, दो का वर्गमूल दशमलव के तीन स्थानों तक होगा। तो दो का वर्गमूल हम आ, निकालेंगे किस विधि से? हम जानते हैं कि वर्गमूल निकालने की दो विधियाँ हैं। पहला है अभाज्य गुणनखंड और दूसरा है भाग विधि। तो दो का वर्गमूल हम अभाज्य गुणनखंड विधि से सॉरी भाग विधि से निकालेंगे। तो आप भाग विधि से निकालें, किस तरह से भाग विधि से निकालते हैं आ, थोड़ा सा मैं स्टार्टिंग बता देता हूं। ये दो हमने लिखा, उसके बाद इस तरह से हम ये शुरू करते हैं। ये हो गया। अब हम देखते हैं कि किस संख्या से आ, या किस अंक से किस अंक से इसे हमें गुना कर सकते हैं या भाग दे सकते हैं। तो निश्चित रूप से एक से एक का यहाँ एक, तो ये आ गया एक। अब हम यहाँ पर एक लिखते हैं और इसको जोड़ देते हैं और एक जगह यहाँ पर नीचे छोड़ के लिखते हैं एक एक दो, तो यहाँ पर हमने दो लिखा। अब हमारे पास यहाँ उतारने के लिए कुछ नहीं है तो यहाँ हम देंगे दशमलव, ठीक है, और यहाँ पर हम दो शून्य बैठाएंगे। अब देखिए अब कितना से दे सकते हैं, हमें यहाँ पर ऐसी ऐसा अंक बैठाना है कि उसी से इसको गुना करेंगे। तो ये हमारा होगा चार, तो चार और यहाँ हम चार, तो चौबीस को अगर चार से करते हैं तो ये आता है छियानवे। तो यहाँ पर आ गया हमारा कितना, चार। अब फिर हम यहाँ पर जोड़ देते हैं तो ये होता है अट्ठाईस और एक जगह हमने छोड़ दिया। पहले हमने यहाँ पर दशमलव दे चुका है तो अब हमें फिर से दशमलव बैठाने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ पर दो शून्य हम लोग बैठा दे रहे हैं। अब देखिए कितनी बार जाएगा, एक बार जाएगा, तो यहाँ पर हम देंगे एक और यहाँ पर ये जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा आ, दो आठ दो और एक जगह यहाँ पर छोड़ दिए और यहाँ लिखेंगे दो आठ एक यानी दो सौ इक्यासी। तो यहाँ घटाते हैं दस से एक नौ और ये है नौ से आठ एक, तीन से दो एक। अब पुनः यहाँ दो शून्य बैठाएंगे। अब देखेंगे कि अब आप बार बार यहाँ पर बैठा के कभी एक बैठाइए, फिर दो बैठाइए, फिर तीन बैठाइए, फिर चार बैठाइए। तो इस तरह से आप बैठा कर देखें कि किससे इसमें भाग लगेगा। तो आप देखेंगे कि ये चार से भाग लगेगा, है ना। तो यहाँ चार बैठाएँगे, फिर चार से गुना करेंगे, सॉरी। तो चार चौके सोलह के छह, हाथ में रहा एक, चार दूनी आठ और एक नौ, चार अठी बत्तीस के दो, हाथ में रहा तीन, चार दूनी आठ और तीन ग्यारह। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम घटाते हैं तो दस से छह गया चार, ये नौ से नौ शून्य, ये आठ से दो छह। तो यहाँ पर हमारा कितना आ गया चार। तो ये हमारा आंसर है। हालाँकि आपको दो का वर्गमूल दशमलव के तीन स्थानों तक याद भी होगा, ये याद से भी आप कर सकते हैं। किस संख्या का घन सम है? तो ये हम जानते हैं कि सम संख्या का घन सम होता है और विषम संख्या का घन विषम होता है। तो इस तरह से ये जो चार ऑप्शन दिए हुए हैं उसमें जो सम संख्या है ये ऑप्शन नंबर सी बहत्तर है, तो इसका घन भी सम होगा। अब यहाँ है प्रश्न संख्या छह। तो यहाँ क्या है, a to the power m by a to the power n, ये क्या होता है? तो ये तो हमारा घातांक का नियम ही है। ये होगा a, a to the power m minus n. प्रश्न संख्या सात, ए बी सी का सामान्य रूप है। तो ये ए नंबर है हमारा, एक सौ ए प्लस दस बी प्लस सी। अब प्रश्न संख्या आठ देखिए, ये है बिरानवे स्क्वायर माइनस आठ स्क्वायर का मान। तो आइए इसको निकालते हैं। तो यहाँ पर हम गौर करते हैं कि ये किस सर्वसमिका पर आधारित है। तो ये है a square minus b square, और a square minus b square क्या होता है, a plus b into A minus B. तो यहाँ ए की जगह है बिरानवे नाइन्टी टू और बी की जगह है एट। तो इसको बैठाइए यहाँ पर, ये नाइन्टी टू प्लस एट और ये नाइन्टी टू माइनस एट, तो यहाँ पर ये हो गया एक सौ गुना, यहाँ घटा देते हैं तो ये आता है चौरासी, तो ये हो गया आठ चार शून्य शून्य। तो ये वाला हमारा ए ऑप्शन सही है। अब प्रश्न संख्या नौ देखिए, A minus B whole square बराबर है, तो ये तो हमारा सर्वसमिका ही है और ये हम जानते हैं ए नंबर है। प्रश्न संख्या दस, एक परिमेय संख्या को खालिस्तान के रूप में दर्शाया जा सकता है। तो यह हमने परिमेय संख्याओं के आ, जो आ, परिभाषा है उसी में हमने पढ़ा है कि परिमेय संख्याएँ ऐसी संख्याएँ होती हैं जिन्हें हम p by q के रूप में व्यक्त करते हैं, जहां q is not equal to zero. और p और q क्या होते हैं? ये पूर्ण संख्याएं होती हैं। तो इस तरह से आ, 2024 में जो वर्ग एट के लिए SA-1 परीक्षा हुई थी उसमें ये मैथ्स का एक से दस नंबर प्रश्न तक का आ, हल पूर्ण व्याख्या के साथ किया गया है। आशा है कि आपको आ, आगे जो परीक्षाएं होने वाली है उसके लिए आ, यह वीडियो काफी मददगार सिद्ध होगा। धन्यवाद।